आज हम बनाने जा रहे हैं आप सभी लोगों के लिए मावा मालपुआ रेसिपी। मैंने लिया एक कटोरी मैदा, एक कटोरी गेहूँ का आटा, एक छोटी कटोरी मैंने लिया है सूजी। इन सभी को हम एक साथ मिलाएंगे। मैंने लिया है ड्राई फ्रूट, काजू, बादाम, पिस्ता। इन सभी को मैंने मिक्सर में पीस लिया है। इसे भी हम डाल देंगे आटे में। डालेंगे पिसी हुई चीनी। चीनी हमने पुए के हिसाब से डाला है, आप कम ज़्यादा कर सकती हैं। अब हम इसमें डालेंगे मावा। मैंने दो बड़े चम्मच मावा डाला है। आप अपनी पसंद के हिसाब से डालिए, वरना स्किप भी कर सकती हैं। इन सभी को हम अच्छी तरह से मिलाएंगे। अच्छी तरह से मिलाने के बाद हम डालेंगे मोयन के लिए रिफाइंड ऑयल। मैंने दो बड़े चम्मच रिफाइंड ऑयल डाला है। अच्छी तरह से मिलाएंगे और हम इस तरह से इसको चेक कर लेंगे। मोयन हमारा एकदम परफेक्ट है। अब हम डालेंगे कद्दूकस की हुई गरी। हमने लिया है एक कटोरी दूध। इससे हम इसका डो तैयार करेंगे। आप चाहें तो पानी का भी इस्तेमाल कर सकती हैं। इसको हम सेट होने के लिए रख देंगे। पाँच मिनट बाद चेक कर लेते हैं। पुए के लिए हमारा डो एकदम रेडी हो गया है। गैस पर हमने रख दिया है रिफाइंड ऑयल गर्म होने के लिए। अब नींबू के आकार की हम लेंगे लोई और हाथों से इसको हम प्रेस कर देंगे। आप चाहें तो फोक की सहायता से इसमें किसी भी प्रकार की डिज़ाइन दे सकती हैं। इस तरह से हमने सारी पुए में डिज़ाइन बना दिया है। तेल गरम होने के बाद हम डालेंगे तलने के लिए। आप इसको मीडियम फ्लेम पर तलिएगा। हल्का ब्राउन होने पर हम इसको पलट देंगे।
पुए हमारे बनकर रेडी हो गए हैं। अब हम इनको निकाल लेते हैं प्लेट में। सारे पुए बनाकर हमने रख लिए हैं। आपको हम तोड़कर दिखाते हैं। पुए हमारे अंदर तक अच्छी तरह से पक गए हैं। अब हम इसमें डालेंगे ऊपर से रबड़ी। गार्निशिंग के लिए डालेंगे कद्दूकस की हुई गरी। से हमने रखा है बादाम और अखरोट। एक बार ट्राई करिएगा, पसंद आने पर मेरे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करिए एंड कमेंट करिएगा।